तो आज मेरे साथ जो एक मेरे स्टूडेंट हैं वो हैं और वो अपना परिचय खुद देंगे, अपना इंट्रोडक्शन खुद देंगे और उनसे जानेंगे कि उन्होंने क्लास ट्वेल्थ में किस तरीके से प्रिपरेशन करी कि उनके जो मार्क्स आए वो कितने आए अकाउंट्स में, वो उन्हीं से जानेंगे और क्या उनकी स्ट्रेटेजी रही जो हो सकता है आपको भी वो हेल्प करे, वो स्ट्रेटेजी, वो टिप्स। चलिए जी बात करते हैं हम अपने स्टूडेंट से। जी क्या नाम है आपका?
My self Ishant Yadav. मैंने जस्ट अभी ट्वेल्थ कंप्लीट करी है और मैं सर के पास ही पढ़ता था, तो सर के साथ ज्वाइन हूँ मैं। तभी सर ने बुलाया आज मेरे को, तो अच्छा रहा मेरा एक्सपीरियंस सर के पास। एक साल था, मतलब पूरा एक ऑलमोस्ट पूरा एक साल मैंने यहीं पे दिया है अपना। accountancy पढ़ता था मैं सर के पास, तो अच्छा एक्सपीरियंस, सर अच्छा पढ़ाते हैं। रिजल्ट भी मेरे देख सकते हो, सर आपको मार्कशीट दिखाएंगे थोड़ी देर बाद मेरी। तो 90 मार्क्स स्कोर करे थे मैंने accountancy में, ओवरऑल 92.3 समथिंग टोटल परसेंटेज आई थी।
परसेंटेज आपकी 92.3 और अकाउंट्स में मार्क्स आपके 90।
पॉइंट थ्री समथिंग, हाँ 9।
बहुत बढ़िया, बहुत बड़ा रिजल्ट है। और अभी क्या कर रहे हैं ईशांत आप?
फ़िलहाल में तो कॉलेज की बात करें तो I be doing B Com from D university, hope so admission हो जाए तो।
हम्म।
उसके अलावा एक क्रैश कोर्स कर रहा हूँ मैं C M A CAT, sir के पास ही, सर ही करवाते हैं। एक साल का कोर्स है ये, और ये भी सजेस्ट करूँगा मैं कि करना चाहिए अगर अगर you want to be professional in your life तो करो।
चलिए जी, इससे पहले हम आगे बात करें टिप्स एंड स्ट्रेटजीज़ के बारे में, मैं आपको ईशांत की मार्कशीट दिखाऊंगा एज अ प्रूफ, क्योंकि वीडियो में तो कोई भी आकर के कोई भी नंबर बता सकता है। तो मैं आपको ये प्रूफ के तौर पर ईशांत की मार्कशीट दिखाऊंगा कि इसमें जो इनके अकाउंट्स के मार्क्स हैं वो 90 ही हैं और आप इस मार्कशीट को देख सकते हैं आसानी से। और ये मार्कशीट जो है अपने आप में बयां करती है कि जो इनकी मेहनत रही है, जो इनकी स्ट्रेटजी रही है वो। तो ईशांत, अब जैसे अभी कमिंग इन कमिंग डेज अब क्लास ट्वेल्थ के बोर्ड एग्जाम्स आने वाले हैं 2023 के, तो उन बच्चों के लिए या उन अपने छोटे भाई बहनों के लिए क्या सजेशन रहेगा आपका कि भाई किस तरीके से पढ़ाई करें इस समय पर, क्योंकि बहुत क्रूशियल टाइम है, और इसके बाद जो आने वाली लाइफ है उस पर क्या इम्पैक्ट पड़ने वाला है क्लास ट्वेल्थ का स्पेशली?
अगर मेरी बात बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप मानो तो किसी दिन एक दिन निकाल के एक घंटा बैठो, नोटबुक लो और ख़ुद से पूछो कि कितना आता है। सिर्फ accountancy की बात करते हैं, बाकी सब्जेक्ट्स देखना, मैं सिर्फ accountancy की बात करूँगा अगर, तो एक लो और पूछो कि कितना आता है, how much I am prepared till now, और ऑनेस्टली लिखना कि खुद से झूठ बोल के तो अपना फ्यूचर ख़राब करोगे।
बिल्कुल।
अगर कुछ भी नहीं आता ना तो बिल्कुल ज़ीरो लिख दो और उसी दिन से स्टार्ट करो ऑनेस्टली। अगर दिसंबर तक भी, थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक भी तुम्हारा सिलेबस हो जाता है पूरा, फिर भी like more than two months you will be having, तो इनफ होता है रिवीजन करने के लिए। लेकिन डेली ऑनेस्टली ढंग से रिवीजन कॉन्स्टेंटली करनी है।
बहुत है, इतना कोई डिफ़िकल्ट कुछ भी नहीं है। मैंने भी नहीं करी, मैंने केयरलेस था कि हो जाएगा, कर लेंगे, टेंथ के मार्क्स अच्छे आ जाते हैं तो इलेवेंथ तो पढ़ते नहीं हम, थी नहीं इलेवेंथ लाइफ में वैसे कोरोना की वजह से। ट्वेल्थ तो हो जाती है केयरलेस, क्योंकि हम एक साल घर थे, सीरियसनेस ख़त्म हो गई थी, पेपर होएंगे नहीं होएंगे, दो बार हुए जिसमें कि फिर तो करो हो जाएगा, इतना डिफ़िकल्ट कुछ नहीं आता। सैम्पल पेपर्स इन पे ध्यान मत दो, बोर्ड पेपर उठाओ पिछले, दिख जाएगा, इतना डिफ़िकल्ट नहीं आता, ईजी है, कर लो।
तो मतलब जैसे अगर कोई बच्चा रिवीजन कर रहा है और सिर्फ वो रिवीजन के बेसिस पर बैठा हुआ है, तो क्या उसको जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर है वो करने चाहिए या नहीं करने चाहिए?
अगर तुम तुम्हें लगता है कि तुम्हारा कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर है, तुम्हें एक कॉन्फिडेंस होता है कि कुछ भी आ जाए मैं कर लूँगा, लेकिन फिर भी क्वेश्चन फेस करना एक हेल्प होती है। कई बार ऐसा होता है, मेरे साथ भी हुआ है कि कर लेंगे, हाँ कुछ ऐसा आ जाता है, आता है, लेकिन वहाँ को जो क्वेश्चन की लैंग्वेज होती है, पैटर्न होता है, एक तरीका होता है, वो अलग होता है, और टर्म्स में हम कंफ्यूज हो जाते हैं। तो क्वेश्चन फेस करने में क्या तुमको आता है, मतलब नोटबुक पेन देखो, इस क्वेश्चन को पढ़ो, हाँ ये हो जाएगा। फिर भी और एक परसेंट भी डाउट है ना कि ये नहीं कैसे होगा, तो भाई कर लो, कि पेपर में चांस नहीं मिलेगा। उस टाइम पे नहीं आ रहा तो तुम सोल्यूशन देख, सर के पास आ जाओ, किसी टीचर से पूछ लो, मेंटोर हैं वो तुम्हें बता देंगे, पेपर में किससे पूछोगे। तो पेपर क्वेश्चन फेस करने में कोई दिक्कत नहीं, करो।
अच्छा, तो ईशांत अब एक चीज़ और, जैसे आपके अकाउंट्स में 90 मार्क्स आए, तो 90 marks is a good score in accountancy, तो क्या ये पॉसिबल है कि फुल भी आ सकते हैं, 100 मार्क्स भी आ सकते हैं?
यस, कम्प्लीटली पॉसिबल। अगर ऑनेस्ट हो, तुम्हें लगता है आने को कुछ भी हो सकता है। और इस ये सब्जेक्ट ऐसा है, ऐसा होता है ना इंग्लिश में हाफ मार्क्स और ये ग्रेस रखनी पड़ती है, कटते ही नहीं, इसमें फुल आ सकते हैं। मेरे भी तो नाइन्टी आए, आ जाएंगे कोई, अगर तुम्हें मेहनत करो ढंग से, ऑनेस्ट रहो, हंड्रेड मार्क्स कोई इतनी बड़ी चीज़ नहीं है।
अच्छा, एक मेरा पर्सनल क्वेश्चन है, क्या कभी अब मन में रिग्रेट होता है कि भाई मेरे 100 मार्क्स नहीं आए, आ सकते थे अगर मैं थोड़ा सा अगर और केयरफुल हो जाता तो?
ये तो सबके रहता है, तभी तो तुमको समझा रहा हूँ मैं कि भाई मैंने गलतियाँ करी हैं। और एक मार्कशीट में एक सब्जेक्ट में भी अगर हंड्रेड लिखा होता है ना, तो उसका इम्पैक्ट अलग होता है, इंप्रेशन अलग होता है। अब नाइन्टी रह जाते हैं, मेरे तो नाइन्टी एट भी है बिजनेस में, वहाँ ज़्यादा लगता है, अगर मार्जिन के आसपास नहीं हो तो ठीक है, लेकिन लगता है कि हम बाद में रिग्रेट करने से अच्छा अभी कर लो। बाद में
बिजनेस में 98 मार्क्स हैं, बहुत बढ़िया। बिजनेस में 98। अच्छा, एक बार देखा जाए मार्कशीट को भाई, तो बिजनेस स्टडीज़ में 98 मार्क्स हैं और आपके accountancy में 90 मार्क्स हैं, इकोनॉमिक्स में 93 मार्क्स हैं, मतलब तीनों ही सब्जेक्ट में एकदम गदर मचा दिया। तो पापा का क्या रिएक्शन था जब आप रिजल्ट लेकर के घर गए?
पापा का भाई पेरेंट्स कभी सेटिस्फाइड नहीं है, उनको ये था बस इतना ही कम रह गए। बस मेरे मैथ्स, मैंने मैथ ले ली थी तो इलेवेंथ में तो पेपर भी नहीं हुए था, ट्वेल्थ में एट्टी में से थर्टी फाइव आए हैं बस। मैं जब मार्कशीट लेने गया तो मार्कशीट देख के बोल रहे हैं पूरी मार्कशीट नहीं देखी, तो एक मैथ के मार्क्स देखे ये कम कैसे रह गए। लेकिन खुश तो होते हैं, दिखाएंगे नहीं, अगर तुम दिखा देंगे तुम और कॉन्फिडेंस हो जाएगा, पेरेंट्स खुश हैं, वो तो भाई तुम कम ही सोचेंगे कि और करो आगे।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
पेरेंट्स चाहते हैं कि तुम अपने से ऊपर ही देखना चाहेंगे।
तो ये मतलब हम्म वो वो उनकी भाई सौ में से एक सौ पाँच की भी होती है, पॉसिबल ना हो बेशक, वो नहीं देखते प्रैक्टिकली पॉसिबल चीज़ों को।
क्योंकि उन, उनकी एक तो आशा या उम्मीद जो होती है वो ज़्यादा होती है। हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो अभी जैसे अब एक मेरा ये क्वेश्चन है कि बच्चे जब कॉमर्स लेते हैं तो वो सोचते नहीं हैं, आपने भी नहीं सोचा होगा कि कॉमर्स लेनी है, मतलब प्लान करके, तो आगे आने वाले टाइम में आफ्टर ट्वेल्थ इसका क्या इम्पैक्ट पड़ता है, जो माइंड सेट होता है वो किस तरीके से हमें डाइवर्ट करना पड़ता है, क्योंकि प्रैक्टिकल एक्सपोजर अलग चीज़ है और आपकी एजुकेशनल लाइफ अलग चीज़ है, तो उस चीज़ को कैसे बच्चा मतलब अभी से तैयारी करे कि वो प्रैक्टिकल में भी जाए तो उसका वही इंटरेस्ट बना रहे जो उसका क्लास इलेवेंथ या क्लास ट्वेल्थ में था कॉमर्स को लेकर के।
गाइडेंस का बहुत इफेक्ट पड़ता है। तुमने चलो अगर ये तुम्हें पता है कि मैं कुछ भी कर लूँगा, मेरी थिंकिंग ये है कि मैं कुछ भी है ना करने वाला कहीं भी कुछ भी कर सकता है। मैंने कॉमर्स मैंने अपनी मर्जी से नहीं ली, दिलवा दी थी बस, लेकिन एक होता है कि अब तो मिल गई, अब यहाँ तो बैठ के सोच लो कि क्या करें, कर सकते हैं नहीं कर सकते, या फिर एक सोच लो कि I will do it, nothing is impossible, तो इसमें भी कर लेंगे।
hmm, हम्म, बिल्कुल।
अगर किसी में है पोटेंशियल तो वो कहीं भी कुछ भी कर सकता है। फिल्म भी देखते हो तुम, तीन घंटे की फिल्म आई बन जाते हैं, तुम्हें पूरी लाइफ मिली हुई है, कर लोगे, इतना डिफिकल्ट कुछ नहीं। तो मतलब फ़र्क पड़ता है गाइडेंस का बहुत, लेकिन इलेवन ट्वेल्थ अकेडमिक कुछ कुछ काम की नहीं है, उसके भी डिपेंडेंट मत रहो कि हमने बुक पढ़ ली, कुछ भी नहीं आता बुक में से, क्योंकि अगर तुम कहीं जा रहे हो ना तो डिग्री तो तुम्हारे पास है ही, तभी जा रहे हो, लेकिन अगर तुम्हें क्लाइंट को फेस करना किसी को भी,
मतलब आप अभी प्रैक्टिकल के बारे में बात करें
प्रैक्टिकल बहुत ज़रूरी है। तभी तो सर के पास कोर्स कर रहा हूँ, कोर्स से ये होगा कि आगे क्लाइंट फेस कर सकते हैं। प्रैक्टिकल नॉलेज बहुत ज़रूरी है, स्किल्स काम आती हैं, एकेडमिक काम नहीं आता। एक्सपीरियंस सभी तो बोलते हैं, जो बड़े लोग हैं उनका एक्सपीरियंस ज़्यादा है, उनको ज़्यादा हमसे ज़्यादा समझदारी है, कितना ही पढ़ लें हम, एक्सपीरियंस बहुत मैटर करता
तो अब हमारे जो बच्चे हैं जिनका एग्ज़ाम आने वाला है 2023 में, तो उनके लिए क्या टिप्स रहेगी कि एक जो आप अपनी तरफ से की फैक्टर देना चाहें कि भाई इस चीज़ को कर लो, एक मंत्र जो जिसे बोलते हैं हम, एक मंत्र जो देना चाहें वो क्या दोगे आप?
है। डिसाइड कर लो कि तुम्हें करना क्या है। एक होता है ना, सेटिस्फाइड तो कभी नहीं होगे, तुमने डिसाइड करा कि यहाँ जाना है फिर वहाँ जाके नहीं रुक पाओगे, लेकिन एटलीस्ट ये तो बताओ कि ये मिनिमम तो करना ही करना है। जैसे मेरे को बी कॉम करनी है तो मैं सी एम ए कैटा कोर्स भी कर रहा हूँ सर के पास, फिर आगे एल एल बी भी करूँगा, यहाँ तक मेरा बिल्कुल बात क्लियर है कि ये तो करना ही करना है। उसके बाद मन करा सी एस भी कर लेंगे, लेकिन एटलीस्ट तुम्हें ये तो बताओ करना क्या है। ग्रेजुएशन कुछ भी कोई कोर्स नहीं मिल रहा तो कुछ भी कर लेते हैं, किसी का देखे देख के मत करना कि वो अपने लिए करेगा तुम अपने लिए करोगे, तुम उसके मार्क्स से पास नहीं होगे।
कुछ भी कर लेते हैं।
तो क्लियर रहो और गाइडेंस ले भाई, ज़रूरी है। ये नहीं कि मैं कर लूँगा मेरे को ज़्यादा आता है, किसी को कुछ नहीं आता।
एक दूसरे के जो नॉलेज है वो तो हमें बांटनी ही पड़ेगी, तभी पता चलेगा। मुझे किसी चीज़ के बारे में नहीं पता तो मैं भी किसी से कंसल्ट करूँगा, और इसमें कोई शर्म वाली बात नहीं है, आप इससे बड़े ही बनते हैं हमेशा। ठीक है जी। तो चलिए फिर हम अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में किसी और नए स्टूडेंट के साथ जिसने क्लास ट्वेल्थ में एकदम गदर मचाया होगा, बिल्कुल जैसे ईशांत ने किया। और आप लोगों के लिए भी मेरी हमेशा ये शुभकामना है कि आप लोग भी ऐसे ही एकदम तूफान की तरह आएँ और एकदम से मतलब मार्क्स जो है वो आपके लिए कोई मैटर ही ना करें। Thank you so much for watching this video and keep learning.